हेलो दोस्तों, स्वागत है आपका करियर एकेडमी के यूट्यूब चैनल पर। हम लोग आज यहाँ पे Geography six class NCERT का Chapter-5 लेके आए हैं, जो है पृथ्वी के प्रमुख परिमंडल यानी कि major domains of the earth. तो चलिए देखते हैं इसमें क्या क्या है, कितने पृथ्वी के परिमंडल हैं, उनके बारे में हम लोग सीखेंगे। तो major domains of the earth, ठीक है, अर्थ के परिमंडल के बारे में हम लोग यहाँ पे देखते हैं। 1 2 3 स्टार। Major domain of the earth. तो पहला हमारे पास क्या आता है, भूमंडल, जिसे इंग्लिश में क्या बोलते हैं, लिथोस्फीयर। सेकंड नंबर है वायुमंडल, जिसे एटमॉस्फेयर बोला जाता है, और थर्ड है जलमंडल, जिसे हाइड्रोस्फीयर बोला जाता है। यानी कि जब लिथोस्फीयर, एटमॉस्फेयर और हाइड्रोस्फीयर तीनों मिलते हैं तो वो क्या बनाते हैं, बायोस्फीयर बनाते हैं। बायोस्फीयर जिसे जीवमंडल बोला, बोला जाता है हिंदी में, क्या बनाते हैं, बायोस्फीयर। यानी कि अगर सिंपल से लैंग्वेज में समझें तो जीने के लिए क्या चाहिए, भूमि भी चाहिए, वायु भी चाहिए और जल भी चाहिए। उससे क्या मिलेगा हमें, जीवन मिलेगा, यानी कि बायोस्फीयर। जब लिथोस्फीयर, एटमॉस्फेयर और हाइड्रोस्फीयर मिलते हैं तब ये क्या बनाते हैं, बायोस्फीयर बनाते हैं। चलिए एक एक करके इनके बारे में पढ़ते हैं। पहले पढ़ते हैं भूमिमंडल। तो भूमिमंडल के बारे में अगर पढ़ें, यानी कि लिथोस्फीयर के बारे में अगर पढ़ते हैं, तो ये बोलता है पृथ्वी के ठोस भाग को भूमंडल कहा जाता है। जो पृथ्वी का सॉलिड पार्ट होता है उसको क्या बोला जाता है, भूमंडल कहा जाता है। यह भूपर्पटी की चट्टानों तथा मिट्टी की पतली परतों से बना होता है। ये किससे बना होता है, भूपर्पटी की चट्टानों तथा मिट्टी की पतली परतों से बना होता है, जिसमें जीवों के लिए पोषक तत्व पाए जाते हैं। इसी को क्या बोला जाता है, भूमंडल बोला जाता है। तो आगे इसमें देखते हैं lithosphere. The solid portion of the earth is called lithosphere. It comprises the rocks of the earth's crust and the thin layer of soil that contain nutrient elements which sustain organism. ये क्या करते हैं, भूपर्पटी मिट्टी की पतली परत से बने होते हैं, जो क्या करते हैं, जीवों के लिए पोषक तत्व प्राप्त करते हैं। इनसे क्या करते हैं, जीव पोषक तत्व प्राप्त करते हैं। यहाँ पे एक आपको पिक्चर दिख रही है, एक ग्लोब दिखाया गया है जिसमें आपको 7 कॉन्टिनेंट दिए गए हैं। 7 कॉन्टिनेंट, पहला हो गया आपका उत्तरी अमेरिका, दक्षिणी America, Europe, Asia, Africa, Australia और अंटार्कटिका। थोड़ा सा इनके बारे में ध्यान देना। जो ये फिगर आपको दिया गया है, पहले मैं अगर यहाँ से बात करता हूँ उत्तरी अमे-, उत्तर अमेरिका से। उत्तर अमेरिका में यहाँ पे आपको दिया है, दिख रहा होगा रॉकी पर्वत। ये, ये वाला आपको क्या दिख रहा है, जो रेड से दिखाया गया है, ये क्या है, रॉकी पर्वत, रॉकी पर्वत। और ये वाली जो रेड वाली लाइन है ये क्या है, अपलेशियन पर्वत। ये हो गया रॉकी पर्वत उत्तरी अमेरिका में, रॉकी पर्वत और अपलेशियन पर्वत। दक्षिणी अमेरिका में आएंगे तो यहाँ क्या बहती है, ये देखिए यहाँ से एक नदी बह रही है, ये, ये नदी है, ये कौन, कौन सी नदी है, अमेजन नदी, दक्षिणी अमेरिका अमेजन नदी। और ये रेड कलर का ये दिख रहा होगा आपको, ये है एंडीज पर्वत, एंडीज पर्वत, यहाँ से यहाँ तक उत्तरी अमेरिका हो गया, दक्षिणी अमेरिका हो गया। यूरोप की अगर बात करते हैं तो यूरोप में यहाँ पे आल्प्स पर्वत दिखते हैं यहाँ पे, आल्प्स और यूराल पर्वत यहाँ पे है, जो एशिया और यूरोप के बीच में है। एशिया और यूरोप की बाउंड्रीज में मिलता है, वो क्या है? यूराल पर्वत। आगे अगर देखते हैं तो अगर अफ्रीका की बात करते हैं तो यहाँ पे ये कौन सी नदी है? नील नदी। अफ्रीका में ये कौन सी है? नील नदी है, ये वाला पोर्शन नील नदी। और सहारा का मरुस्थल, सबसे बड़ा मरुस्थल, सबसे बड़ा हॉट डेजर्ट यानी कि गर्म मरुस्थल कहाँ पे है? अफ्रीका में सहारा। और यहाँ पे एटलस है, एटलस ये। अगर हम बात करते हैं एशिया की, एशिया में यहाँ पे आपको मिलेगा तिब्बत का पठार और यहाँ पे क्या मिलेगा? हिमालय पर्वत, हिमालय पर्वत। अफ्रीका में, सॉरी ऑस्ट्रेलिया में ग्रेट सैंडी डेजर्ट, यहाँ पे ग्रेट सैंडी डेजर्ट मिलेगा और यहाँ पे ग्रेट डिवाइडिंग लैंड रेंज ये यहाँ पे आपको मिलेगी। वैसे ही ये है अंटार्कटिका, ये वाला एरिया किसका हो गया? अंटार्कटिका। देखो ये पूरा एरिया, ये पूरा एरिया मोटी मोटी बर्फ की परतों से ढका हुआ है, ये पूरा क्या है? अंटार्कटिका। तो हमारे कितने कॉन्टिनेंट हो गए? उत्तरी अमेरिका एक, दक्षिणी अमेरिका दो, यूरोप तीन, एशिया चार, अफ्रीका पाँच, ऑस्ट्रेलिया छः और अंटार्कटिका सात। अब इसी में अगर हम आगे बात करते हैं तो देखो यहाँ पे आता है आपका प्रशांत महासागर, ये प्रशांत महासागर हो गया, ये अटलांटिक महासागर, ये अटलांटिक महासागर ये वाला, ये हो गया आपका हिंद महासागर। अब ये अर्थ गोल है तो प्रशांत महासागर यहाँ से यहाँ तक है, सबसे बड़ा महासागर भी हो गया। और ये हो गया आर्कटिक सागर, ये वाला आर्कटिक सागर, और ये दक्षिणी महासागर, दक्षिणी महासागर। अब अगर इसकी बात करते हैं ये कौन से तो इक्वेटर यानी कि जीरो डिग्री विषुवत वृत्त रेखा इसको बोलते हैं। ये आपकी कौन सी होगी? ट्रॉपिक ऑफ कैंसर यानी कि कर्क रेखा, कर्क रेखा, और ये कैप्रिकॉन यानी कि मकर रेखा, मकर रेखा हो गई। तो यहाँ पे देखो जो अफ्रीका है, अफ्रीका से तीनों लाइनें जाती हैं, ट्रॉपिक ऑफ कैंसर, कैप्रिकॉन और इक्वेटर। कौन से ऐसा कॉन्टिनेंट है जिससे तीनों लाइंस जाती हैं, वो कौन सा है? अफ्रीका है। यहाँ से ट्रॉपिक ऑफ कैंसर भी जाती है, कैप्रिकॉन भी जाती है और जीरो डिग्री यानी कि इक्वेटर भी रेखा निकलती है। अपने भारत से, अपने भारत से यानी कि एशिया से कर्क रेखा जाती है। एशिया से कौन सी रेखा जाती है? कर्क रेखा, यानी कि यानी कि ट्रॉपिक ऑफ कैंसर। वैसे अगर बात करें दक्षिणी अमेरिका, दक्षिणी अमेरिका दो लाइनें निकलती हैं, ये जाती हैं कौन कौन सी? जीरो डिग्री इक्वेटर और कैप्रिकॉन। और उत्तरी अमेरिका से ये निकलती है ट्रॉपिक ऑफ कैंसर। ऐसे यूरोप से कोई भी नहीं जाती, ये ट्रॉपिक ऑफ कैंसर से भी ऊपर निकलती है। और ऑस्ट्रेलिया से एक ही लाइन निकलती है कैप्रिकॉन। अगर हम इसकी बात करते हैं, अगर हम इन कॉन्टिनेंट की बात करते हैं, अगर हम किससे देखते हैं, ये एक मैंने बीच में लाइन ले ली, ये ये अगर मैं बीच में लाइन लेता हूँ, तो अब इसको ध्यान से देखना। तो ये आपके किसमें आते हैं, अगर हम इसको दो पार्ट में बांटें, एक ईस्टर्न हेमिस्फीयर और एक वेस्टर्न हेमिस्फीयर। तो उत्तरी अमेरिका, दक्षिणी अमेरिका, ये किसमें आते हैं आपके? वेस्टर्न हेमिस्फीयर में आते हैं। यूरोप, एशिया, ऑस्ट्रेलिया, ये किसमें आते हैं आपके? ईस्टर्न हेमिस्फीयर में आते हैं। इतनी बात क्लियर है, ईस्टर्न हेमिस्फीयर और वेस्टर्न हेमिस्फीयर में। और अगर इक्वेटर के अकॉर्डिंग बात करें, ये इक्वेटर है, ये जीरो डिग्री है, ये आपको जीरो डिग्री दिख रही है। एशिया, यूरोप, अफ्रीका के तो बीच से निकलती है, और अमेरिका, उत्तर अमेरिका, ये कहाँ आते हैं आपके? नदर्न हेमिस्फीयर, नदर्न हेमिस्फीयर। और बाकी दक्षिणी अमेरिका, ऑस्ट्रेलिया और अंटार्कटिका, ये किसमें आते हैं आपके? सदर्न हेमिस्फीयर। इतनी बात आपको क्लियर है। इस फिगर से देखो, इस जो इमेज थी यहाँ पे, इससे आपको कितनी चीज़ें क्लियर हुई है। जो ग्लोब की इमेज थी, यहाँ से आपके बहुत सारी चीज़ें यहाँ पे आपकी क्लियर हो गई। जो हमने इक्वेटर पढ़ा था, ट्रॉपिक ऑफ कैंसर, कैप्रिकॉन, ये सब हमने लाइंस देखी थी। अभी हमें रिकॉल करने में हमें तुरंत समझ में आ रहा है कि अगर हमारे सामने मैप होगा तो मैप के अकॉर्डिंग हम इसको कैसे अंडरस्टैंड करेंगे। तो यही खासियत होती है, यही खूबी होती है NCERT पढ़ने की, ताकि आप जो चीज़ पढ़ते हो वो चीज़ कहीं ना कहीं उस चीज़ को ऐसे रिकॉल करती है NCERT कि आपका जो बेस है, जो आपने पढ़ा हुआ है, वो आपको बहुत अच्छे से और क्लियर हो जाता है। तो NCERT आप जितने अच्छे से पढ़ोगे, जितने मन लगा के पढ़ोगे, जितने अंडरस्टैंडिंग से पढ़ोगे, तो वो चीज़ आपको कहीं ना कहीं फिर आगे रिकॉल होगी। ये सेवन्थ में रिकॉल करेगा, एट्थ में करेगा, नाइन्थ में करेगा, लास्ट आपको ट्वेल्थ तक ये रिकॉल करेगा। जो आपका स्टार्टिंग में आपने पढ़ा था वो चीज़ आपको एकदम क्रिस्टल क्लियर हो जाएगी। तो चलिए आगे देखते हैं। आगे क्या बोलता है, पृथ्वी की सतह को दो प्रमुख भागों में बांटा जा सकता है। पृथ्वी की वन टू थ्री स्टार्ट। पृथ्वी की सतह को दो प्रमुख भागों में बांटा जा सकता है। बड़े स्थलीय भूभाग को महाद्वीप के नाम से जाना जाता है तथा बड़े जलीय जलाशयों को महासागरीय बेसिन के नाम से जाना जाता है। जो अपनी अर्थ है, अर्थ है, एक तो इसमें क्या है, भूभाग है यानी कि लिथोस है, और दूसरा जलीय भाग है, है ना, इसमें वाटर भी बहुत ज़्यादा है, वाटर भी बहुत ज़्यादा है, यानी कि 71% वाटर है और 29% क्या है इसमें लैंड है, ज़मीन है। तो आगे देखते हैं, बेसिन के नाम से जाना जाता है। विश्व के सभी महासागर आपस में एक दूसरे से जुड़े हुए हैं। जितने भी विश्व में महासागर है वो क्या है, आपस में एक दूसरे से जुड़े हुए हैं। क्या सभी स्थलीय भूभाग एक दूसरे आपस में जुड़े हैं? ये हो गया। समुद्री जल का तल सभी जगह समान होता है। स्थल की ऊंचाई को समुद्र तल से नापा जाता है, जिसे शून्य कहा जाता है। अब ये चीज देखो, ध्यान देना, कहीं पे पहाड़ है आपके, कहीं पे बड़े बड़े पर्वत हैं, कहीं पे क्या आपके पठार हैं, और कहीं पे क्या आपका ये समुद्री तल है। यानी कि ये क्या बोलता है कि पूरी दुनिया में, पूरे वर्ल्ड में जो सी लेवल है, जो समुद्री तल है, वो क्या है, एक समान है, एक समान है। अब यही से हमें एवरेस्ट की ऊंचाई देखनी है, एवरेस्ट की ऊंचाई देखनी है या कोई पठार की ऊंचाई देखनी है तो हम क्या करते हैं, समुद्री तल से, आपने देखा होगा कि समुद्री तल से माउंट एवरेस्ट कितना है, आठ हज़ार आठ सौ अड़तालीस मीटर ऊपर है, आठ हज़ार आठ सौ अड़तालीस मीटर ऊपर है। तो वैसे क्या होता है, कहीं पे रेल लाइंस होती हैं या रेल के प्लेटफॉर्म होते हैं या कहीं हिल स्टेशन होते हैं, हिल स्टेशन में लिखा रहता है कि ये इतने समुद्री तल से इतनी ऊंचाई पे या सी लेवल से इतनी हाइट पे है, या रेलवे प्लेटफॉर्म पे आप जाओगे वहाँ पे लिखा होगा कि समुद्री तल से इतने ऊंचाई पे, यानी कि सी लेवल से इतने हाइट में। तो क्या होता है, जहाँ भी पूरी वर्ल्ड में जो सी लेवल होता है, जो सी लेवल होता है वहाँ पे इक्वल होता है। जब भी किसी हाइट को नापा जाता है तो उसे सी लेवल के अकॉर्डिंग ही उसको लिया जाता है, क्योंकि ये क्या बोलते हैं कि पूरी दुनिया में जो सी लेवल, जो पानी का लेवल है वो पूरी दुनिया में बराबर है। महासागर का जो जल का लेवल है वो क्या है, पूरी दुनिया में बराबर है। तो उसके अकॉर्डिंग हर जगह की ऊंचाई, हाइट को मेजर किया जाता है। चलिए आगे क्या बोलता है, इसे शून्य कहते हैं। इसे क्या बोला जाता है, शून्य। यहाँ से यानी कि स्टार्ट होता है, जैसे माउंट एवरेस्ट है उसकी ऊंचाई नापनी है, जैसे समुद्री तल है यहाँ से ये जीरो हो गया, फिर ये मीटर में बढ़ते जाएगा ऊपर, एक दो तीन चार पाँच छः सात आठ ऐसे करके ये ऊपर को बढ़ते जाएगा। विश्व का सबसे ऊंचा माउंट एवरेस्ट समुद्र तल से 8848 मीटर ऊंचाई पर है। ये क्या बोलता है, जो माउंट एवरेस्ट है वो सी लेवल से कितना है, 8848 मीटर ऊंचा है। विश्व का सबसे गहरा प्रशांत महासागर का मेरियाना गर्त, जिसकी गहराई 11022 मीटर है, ये भी क्या है, जो मेरियाना गर्त है, जैसे ये तो माउंट एवरेस्ट हो गया और प्रशांत महासागर का ये सी लेवल हो गया, प्रशांत महासागर का मेरियाना गर्त, ये कितने गहराई में है, 11022 मीटर गहरा है, 11022 मीटर की गहराई पर है। तो इनके अकॉर्डिंग हमें क्या पता चलता है, इनके अकॉर्डिंग हमें पता चलता है कि पूरी दुनिया में सी लेवल बराबर है। उसी से हम माउंट एवरेस्ट की हाइट भी चेक करते हैं, उसी से मेरियाना गर्त जो प्रशांत महासागर में उसकी गहराई भी चेक की जाती है। तो देखो माउंट एवरेस्ट 8848 मीटर ऊंचा है और ऐसे ही मेरियाना गर्त है उसकी गहराई कितनी है, 11022 मीटर। ये कहाँ पे है, देखो ये क्वेश्चन यहाँ से कितना अच्छा बन गया कि मेरियाना गर्त कहाँ स्थित है। अगर क्वेश्चन आता है मेरियाना गर्त तो आप क्या बोलोगे, ये कहाँ पे है, प्रशांत महासागर में। इंग्लिश में अगर इसकी बात करें तो there are two main divisions of the earth surface, the large land mass are known as the continents. जो लार्ज लैंड मास है उसको क्या बोला जाता है, कॉन्टिनेंट बोला जाता है। And the huge water bodies are called ocean basin. All the ocean of the world are connected with one another. जितने भी ओशियंस हैं वो आपस में क्या है, कनेक्टेड है वन अनदर।
The level of the sea water remains the same everywhere. जो क्या करता है, जो सी लेवल का वाटर है, जो लेवल है सी लेवल सी लेवल है, वो क्या करता है, पूरी वर्ल्ड में क्या है, इक्वल है वो क्या, और इसे क्या बोला जाता है, which is taken as zero. इसे क्या लिया जाता है, जीरो लिया जाता है। Zero one two three four ऐसे बढ़ते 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 आगे तक ये बढ़ता है। The highest mountain peak Mount Everest is 8848 metres above the sea level. जो माउंटेन माउंट एवरेस्ट है वो कितना है, सी लेवल से eight hundred, eight thousand eight hundred forty eight metre की हाइट पे। The great depth of 11,022 metres is recorded at Mariana Trench in a Pacific Ocean. तो ये क्या बोलता है, जो मेरियाना ट्रेंच है, जो मेरियाना ट्रेंच है वो क्या है, सी लेवल से 11,022 मीटर डेप्थ में। तो देखो माउंट एवरेस्ट की हाइट हो या मेरियाना गर्त की डेप्थ हो, इसको किससे मेजर किया जाता है, इसको मेजर किया जाता है सी लेवल से। सी लेवल, क्योंकि पूरे वर्ल्ड में क्या सी लेवल इक्वल है, पूरे वर्ल्ड में क्या सी लेवल इक्वल है। आप जानते हैं न्यूजीलैंड के एडमंड हिलरी तथा भारत के तेंजिंग नोर्गे शेरपा 29 मई उन्नीस सौ तिरपन, उनतीस मई उन्नीस सौ तिरपन को पृथ्वी के सबसे ऊँचे शिखर माउंट एवरेस्ट पर चढ़ने वाले पहले व्यक्ति थे। देखो Edmund Hillary New Zealand and Tenzing Norgay Sherpa India were the first man to climb the highest mountain peak Mount Everest on the planet Earth on 29 May 1953। जो दो आदमी थे, एक तो हो गए आपके एडमंड हिलरी और दूसरे हो गए भारत के तेंजिंग नोर्गे शेरपा। ये पहले व्यक्ति थे, पहले दो व्यक्ति थे जिन्होंने क्या किया, 29 मई उन्नीस सौ तिरपन को यानी कि 1953 को माउंट एवरेस्ट पे चढ़ने वाले पहले व्यक्ति थे। Climb the highest mountain peak at mountain Everest, Mount Everest. Japan की तबाई, जापान की जुंको ताबेई विश्व की पहली महिला थी जो 16 मई 1975 को एवरेस्ट पर चढ़ी। जो पहली महिला, अगर फर्स्ट महिला के बारे में पूछते हैं, पहली महिला कौन थी? Junko Tabei. Junko Tabei Japan was the first woman to reach the summit on sixteen May 1975। तो जुंको ताबेई कौन थी? पहली महिला थी जो माउंट एवरेस्ट पर चली, फर्स्ट वुमन। और बचेंद्री पाल भारत की पहली महिला जिसने 23 मई उन्नीस सौ चौरासी को माउंट एवरेस्ट पर कदम रखा था। अगर इंडिया की बात करते हैं, इंडिया की फर्स्ट वुमन कौन थी? बचेंद्री पाल, जिन्होंने 23 मई को एवरेस्ट की चढ़ाई की, एवरेस्ट पे चढ़ी थी बचेंद्री पाल इंडिया की। और वर्ल्ड की अगर पूछे तो जापान की जुंको ताबेई। और अगर पहले दो बंदे पूछे, पहले दो व्यक्ति पूछे कौन थे, वो थे Edmund Hillary and Tenzing Norgay Sherpa, जो 1953 में चढ़े थे। अब बात करते देखो महाद्वीप की, महाद्वीप की पृथ्वी पर सात प्रमुख महाद्वीप हैं। अभी हमने वर्ल्ड मैप देखा था, कितने कॉन्टिनेंट थे? सात कॉन्टिनेंट थे। बात अगर करें तो किसकी बात करेंगे? सात कॉन्टिनेंट में आ गया आपका एशिया, यूरोप, अफ्रीका, उत्तरी अमेरिका, दक्षिणी अमेरिका, ऑस्ट्रेलिया और अंटार्कटिका। ये विस्तृत जल राशि के द्वारा एक दूसरे से अलग है। ये क्या होता है? ये जल राशि यानी कि जल वाटर के द्वारा एक दूसरे से अलग हो गए। ये महाद्वीप है एशिया, यूरोप, अफ्रीका, उत्तरी अमेरिका, दक्षिण अमेरिका, ऑस्ट्रेलिया और Antarctica. There are seven major continents. These are separated by large water bodies. These continents are Asia, Europe, Africa, North America, South America, Australia, Antarctica. अब हम क्या करते हैं, महाद्वीप के बारे में बात करते हैं। सबसे पहले लेते हैं हम एशिया को। ये एशिया नंबर वन पे हो गया। एशिया विश्व का सबसे बड़ा महाद्वीप है। Asia is the large continent. यह पृथ्वी के कुल क्षेत्रफल के एक तिहाई भाग में फैला हुआ है। It covers about one third of the total land area of the earth. यह महाद्वीप पूर्वी गोलार्ध में स्थित है। This continent lie in the eastern hemisphere. कर्क रेखा इस महाद्वीप से होकर गुजरती है। The Tropic of Cancer passes through this continent. Asia के पश्चिम में यूराल पर्वत है। एशिया के पश्चिम में क्या है? यूराल पर्वत है। Asia is separated from Europe by the Ural mountains on the west, जो इसे यूरोप से अलग करता है। यूरोप एवं एशिया के संयुक्त भूभाग को यूरेशिया, यूरोप प्लस एशिया कहा जाता है। और the combined landmass of the Europe and the Asia is called Eurasia, is called Eurasia. अब मैं बात करता हूँ, सपोज ये हमारा एशिया है और ये यूरोप है, ये यूरोप है। यहाँ पे क्या है बीच में? यूराल पर्वत है। यहाँ पे क्या है बीच में? यूराल माउंटेन्स है, यूराल माउंटेन्स, यूराल। और यूरोप और एशिया को इस भाग को क्या कहा जाता है? यूरोप और इस पे, इस भाग के मतलब यूरोप और एशिया के इस भाग को बोला जाता है आपका Eurasia, Eurasia, Europe plus Asia, इसको क्या बोला जाता है? यूरेशिया कहा जाता है। अगर मैं आपको मैप में दिखाऊं, अगर मैं मैप में बात करता हूँ यूरोप और एशिया, ये देखो ये एशिया है, ये यूरोप है, ये बीच में क्या है? यूराल पर्वत, ये रेड वाला आपको दिख रहा होगा, ये क्या है? यूराल पर्वत है। और यूरोप और एशिया को इस कंबाइंड एरिया को क्या बोला जाता है? यूरेशिया, यूरेशिया बोला जाता है, यूरेशिया। अब सेकंड नंबर का कॉन्टिनेंट आता है हमारा यूरोप। ये क्या है? दूसरे नंबर का कॉन्टिनेंट है यूरोप। यूरोप एशिया में बहुत छोटा है, यूरोप एशिया से बहुत छोटा है। यह महाद्वीप एशिया के पश्चिम में स्थित है। Europe is much smaller than Asia. The continent lie in the west of Asia.
आर्कटिक वृत्त इससे होकर गुजरता है। Arctic circle pass through it. यह तीन तरफ से जल से घिरा है। ये क्या है? तीन तरफ से। It bounded by water bodies on three sides. जो यूरोप है, यूरोप की अगर बात करते हैं तो यूरोप क्या है? कॉन्टिनेंट है जो तीनों साइड से, जो तीनों साइड से किससे घिरा है? वाटर बॉडीज से घिरा है, यानी कि वाटर से घिरा हुआ है। और ये कहाँ पे स्थित है? यह महाद्वीप एशिया के पश्चिम में, एशिया से वेस्ट की साइड। अगर एशिया इधर है तो इसके वेस्ट में कौन है? यूरोप है। और ये तीनों साइड वाटर बॉडीज से घिरा हुआ है। अगर मैं इसको मैप में दिखाता हूँ आपको, मैप में बात करते हैं इसकी। ये आपका यूरोप, ये यूरोप आपको दिख रहा होगा। यहाँ पे आपका आता है आपका आर्कटिक ओशन, यहाँ पे अटलांटिक ओशन, और यहाँ से किससे घिरा है ये? यहाँ से हिंद महासागर। तो तीनों साइड से ये वाटर बॉडी से घिरा हुआ है। और ये किसमें आता है? एशिया के वेस्ट में। अगर यहाँ एशिया तो इसके वेस्ट में क्या आएगा? यूरोप है। ये एशिया से काफ़ी छोटा है साइज में। और यहाँ पे यूराल पर्वत हमने देख लिया है, यूराल माउंटेन्स। यहाँ पे आल्प्स पर्वत आते हैं। यहाँ भूमध्य सागर से घिरा है एक, ये भूमध्य सागर आपको दिख रहा होगा, भूमध्य सागर है, आर्कटिक सागर है और अटलांटिक सागर है। ये इन तीनों वाटर बॉडीज से यहाँ पे घिरा हुआ है। अगली बात करते हैं, थर्ड नंबर पे आता है आपका अफ्रीका। अफ्रीका एशिया के बाद विश्व का दूसरा सबसे बड़ा महाद्वीप है। सबसे बड़ा एशिया है, एशिया के बाद क्या आता है आपका? अफ्रीका, जो विश्व का सबसे बड़ा महाद्वीप है। Africa is the second largest continent after Asia. Number one Asia हो गया सबसे बड़ा कॉन्टिनेंट, और सेकंड नंबर पे क्या आता है आपका? अफ्रीका आता है। विषुवत वृत्त या जीरो डिग्री अक्षांश इस महाद्वीप के लगभग मध्य से होकर गुजरती है। The equator और zero degree latitude runs almost through the middle of the continent. जो आपका अफ्रीका कॉन्टिनेंट है वहां से क्या करती है, लगभग मिडिल से जीरो डिग्री इक्वेटर निकलती है और यहाँ से तीनों लाइंस जाती हैं। जीरो डिग्री इक्वेटर होगी और ट्रॉपिक ऑफ कैंसर और कैप्रिकॉन। अफ्रीका जीरो डिग्री निकलती है। अफ्रीका का बहुत बड़ा भाग उत्तरी गोलार्ध में स्थित है। A large part of Africa lie in the northern hemisphere. ये उत्तरी गोलार्ध में इसका बहुत बड़ा पार्ट स्थित है। यह यही एक ऐसा महाद्वीप है जिससे होकर कर्क, विषुवत तथा मकर तीनों रेखाएं गुजरती हैं। यहाँ से क्या निकलती है? देखो, इक्वेटर निकलती है, ट्रॉपिक ऑफ कैंसर निकलती है और कैप्रिकॉन निकलती है। तीनों रेखाएं कर्क, मकर और विषुवत एक ऐसा कॉन्टिनेंट है दुनिया में जिससे तीनों रेखाएं होकर निकलती हैं। Only continent through which the Tropic of Cancer, the equator and Tropic of Capricorn pass.
सहारा का रेगिस्तान विश्व का सबसे बड़ा गर्म रेगिस्तान है जो कि अफ्रीका में स्थित है। The Sahara desert, the world's largest hot desert, is located in Africa. जो वर्ल्ड्स हॉट लार्जेस्ट डेजर्ट है, hot largest desert in the world, वो कौन सा है? सहारा डेजर्ट है। वो भी कहाँ पे स्थित है? अफ्रीका में स्थित है, अफ्रीका कॉन्टिनेंट में स्थित है। यह महाद्वीप चारों तरफ से समुद्र एवं महासागरों से घिरा हुआ है। The continent is bound on all side by oceans and seas. विश्व की सबसे लंबी नदी नील अफ्रीका से होकर गुजरती है। ये बोलता है कि वर्ल्ड्स लॉन्गेस्ट रिवर, देखो लॉन्गेस्ट बात हो रही है, विश्व की सबसे लंबी नदी यानी कि लॉन्गेस्ट, लॉन्गेस्ट रिवर कौन सी है? नील। नील फ्लोज थ्रू अफ्रीका। ये कहाँ से होकर निकलती है? अफ्रीका से निकल, निकलती है। सबसे लंबी नदी कौन सी है? सबसे बड़ी नदी की बात नहीं हो रही, सबसे लंबी नदी की बात हो रही है। कौन सी है वो? नील नदी। अगली बात करते हैं, देखो उत्तरी अमेरिका। उत्तरी अमेरिका क्या बोलता है? उत्तरी अमेरिका विश्व का तीसरा सबसे बड़ा महाद्वीप है। जो उत्तरी अमेरिका है, जो नॉर्थ अमेरिका है, North America is the third largest continent of the world. First में आपका क्या आया? फर्स्ट में आपका आया यूरोप, सेकंड में क्या है आपका साउथ अफ्रीका, और थर्ड में क्या है आपका नॉर्थ अमेरिका। नॉर्थ अमेरिका। तो उत्तरी अमेरिका विश्व का तीसरा सबसे बड़ा महाद्वीप है। North America is the third largest continent of the world. यह दक्षिण अमेरिका से एक संकरे स्थल से जुड़ा हुआ है। It is linked to South America by the very narrow strip, जिसे पनामा जल संधि, स्थल संधि कहता कहा जाता है। इसे क्या बोलते हैं? Strip of land called the Isthmus of Panama. अब मैं आपको फिगर में दिखाता हूँ इसको। देखो ये है आपका आ, उत्तर अमेरिका और यह है दक्षिण अमेरिका, यानी कि नॉर्थ अमेरिका और साउथ अमेरिका। अब इसके बीच में आपको दिख रहा होगा ये, ये दोनों किससे सेपरेट हैं? ये आपके ये इस्मस ऑफ पनामा, यानी कि पनामा स्थल संधि। पनामा स्थल संधि यही है जिससे ये दोनों को क्या करती है, ये जोड़ती है, पनामा स्थल संधि या इस्मस ऑफ पनामा। महाद्वीप पूरी तरह से उत्तरी एवं पश्चिमी गोलार्ध में स्थित है। अगर हम अर्थ की बात करते हैं तो ये कौन सा हो गया? वेस्टर्न हेमिस्फीयर हो गया, और इक्वेटर के अकॉर्डिंग करें तो ये कौन सा हो गया? नॉर्दर्न हेमिस्फीयर, और ये सदर्न हेमिस्फीयर। तो ये क्या बोलते हैं? यह महाद्वीप पूरी तरह से उत्तरी एवं पश्चिमी गोलार्ध में स्थित है। कौन सा, किसकी बात हो रही है? उत्तरी अमेरिका की। ये किसमें? नॉर्दर्न हेमिस्फीयर और वेस्टर्न हेमिस्फीयर में स्थित है। यह महाद्वीप तीन महासागरों से घिरा है। ये तीन महासागरों से घिरा हुआ भी हमने पिक्चर में देखा था। इसमें देखते हैं, The continent lies completely in the northern and western hemisphere, three ocean surrounding this continent. ये क्या है? कंप्लीटली नदर्न और वेस्टर्न हेमिस्फीयर में है और इसको थ्री साइड से ये ओशन से क्या है, घिरा हुआ है। देखिए यहाँ पे आपको दिखाया गया है, ये नॉर्थ अमेरिका है, उत्तरी अमेरिका, और ये साउथ अमेरिका है, दक्षिणी अमेरिका। जो इनके बीच में स्थल संधि है, इसको क्या बोला जाता है? जो इनके बीच में स्थल संधि है इसे क्या बोलते हैं? अभी हमने पढ़ा था, इसे क्या बोलते हैं? पनामा स्थल संधि। पनामा स्थल संधि हुई। अब ये बोलता है कि भारत एवं श्रीलंका के बीच स्थित जल संधि का नाम बताओ। जो भारत और श्रीलंका के बीच जल संधि उसका नाम क्या है? उसको बोलते हैं, हिंदी में अगर बोलूं तो मन्नार की खाड़ी, मन्नार की खाड़ी या पाक खाड़ी, पाक खाड़ी, इसको क्या बोला जाता है? पाक खाड़ी। अगर इंग्लिश में बात करते हैं इसकी तो इसे Palk, Palk strait, Palk strait भी बोला जाता है, पाल्क स्ट्रेट है। Name the strait between India and Sri Lanka, जिसे क्या बोलते हैं? Palk strait, P A L K, Palk strait. देखिए इंग्लिश में भी यही है, ये नॉर्थ अमेरिका है, ये साउथ अमेरिका है, इसमें ये आपकी क्या हुई, और ये इंडिया एंड श्रीलंका के बीच में क्या हो गया आपका पाल्क स्ट्रेट। तो यहाँ से आपको बहुत अच्छा क्वेश्चन समझने को मिला। देखो भारत और श्रीलंका के बीच में जो आपका जल संधि थी, यानी कि जो आपकी स्ट्रेट थी बिटवीन इंडिया एंड श्रीलंका, उसके बारे में आपको पता चला वो कौन सी है, पाल्क स्ट्रेट, यानी कि जिसे राम सेतु भी बोला जाता है, मन्नार की खाड़ी भी संधि भी बोला जाता है। तो वो सब चीज़ें हमें इस NCERT की बुक की हेल्प से पता चला। चलिए आगे देखते हैं। अगला कॉन्टिनेंट हमारे पास है दक्षिण अमेरिका। दक्षिण अमेरिका का अधिकांश भाग दक्षिणी गोलार्ध में स्थित है। South America lies mostly in the southern hemisphere. विश्व की सबसे लंबी पर्वत श्रृंखला एंडीज इसके उत्तर से दक्षिण की ओर फैली है। देखो the Andes, the Andes world's longest mountain range runs through its length from north to south. जो एंडीज है, जो एंडीज माउंटेन्स है, जो एंडीज माउंटेन रेंज है, वो क्या है, इसके नॉर्थ से लेके साउथ तक फैली हुई है। मैं आपको फिगर में दिखाता हूँ, पिक्चर में दिखाता हूँ। देखिए बात हो रही किसकी, दक्षिण अमेरिका यानी कि साउथ अमेरिका की। जो इसमें एंडीज पर्वत है, ये आपको दिख रहा होगा यहाँ पे एंडीज पर्वत, ये कहाँ से, नॉर्थ से लेके साउथ तक एंडीज माउंटेन रेंज फैला हुआ है, नॉर्थ से लेके साउथ तक। तो ये यहाँ से लेके यहाँ तक फैला हुआ, इतनी लंबी यहाँ पे माउंटेन रेंज है, जिसको क्या बोला जाता है, एंडीज पर्वत या एंडीज माउंटेन रेंज। अगले बात करते हैं, अगला कॉन्टिनेंट है ऑस्ट्रेलिया, विश्व का सबसे छोटा महाद्वीप है। ऑस्ट्रेलिया की बात कर रहे हैं, ये क्या बोलता है, ऑस्ट्रेलिया विश्व का सबसे छोटा महाद्वीप है। Australia is the smallest continent that lies entirely in the southern hemisphere, जो क्या है, जो कि पूरी तरह से दक्षिणी गोलार्ध में स्थित है, जो पूरी तरह से क्या है, दक्षिणी गोलार्ध में। अगर मैं वर्ल्ड की बात करता हूँ तो ये यहाँ आता है, ये इक्वेटर हो गई, ये टोटली कहाँ आता है, दक्षिणी गोलार्ध यानी कि सदर्न हेमिस्फीयर में आता है। यह चारों तरफ से महासागरों तथा समुद्रों से घिरा है। ये क्या है, it is surrounded on all side by the ocean and seas. इसे द्वीपीय महाद्वीप कहा जाता है, जिसे क्या बोला जाता है, it is called an island continent. ये चारों तरफ से क्या है, ये एक कॉन्टिनेंट है जो चारों तरफ से किससे है, समुद्र से और महासागर से घिरा हुआ है, जिसे क्या बोलते हैं, आइसलैंड कॉन्टिनेंट कहा जाता है। यह है ऑस्ट्रेलिया के बारे में हमें थोड़ा बहुत जानकारी इससे मिलती है। चलिए अगली बात करते हैं किसकी, अंटार्कटिका। अंटार्कटिका की बात करते हैं, जो सेवन्थ कॉन्टिनेंट अपना। अंटार्कटिका एक बहुत बड़ा महाद्वीप है, ये भी क्या है और साइज में बहुत बड़ा महाद्वीप है। अंटार्कटिका कंप्लीट जो कि दक्षिणी गोलार्ध में स्थित है। Antarctica completely in the southern hemisphere is a huge continent. दक्षिण ध्रुव इस महाद्वीप के मध्य में स्थित है। The south pole lie almost at the centre of this continent. चूँकि यह दक्षिणी ध्रुव क्षेत्र में स्थित है, इसलिए यह हमेशा मोटी बर्फ की परतों से ढका रहता है। As it is located in the south polar region, it is completely covered with the thick ice sheets. यहाँ किसी भी प्रकार का स्थायी मानव निवास नहीं है। There are no permanent human settlements. बहुत से देशों के शोध केंद्र यहाँ स्थित हैं। Many countries have research stations in Antarctica. बहुत से देशों ने यहाँ पे क्या बनाया, देखो यहाँ पे आदमियों का रहना तो मुश्किल है, क्योंकि एक ऐसा कॉन्टिनेंट है ये जहाँ पे हमेशा क्या रहती है, बर्फ़ की मोटी मोटी परत जमा रहती है और यहाँ पे आदमी का रहना बहुत मुश्किल है। तो यहाँ पे क्या किया है, बहुत से देशों ने अपने रिसर्च सेंटर बना रखे हैं। रिसर्च सेंटर लगभग सभी देशों के यहाँ पे रिसर्च सेंटर है। अब ये क्या बोलता है, भारत के भारत के भी शोध स्थान यहाँ है, इनके नाम मैत्री तथा दक्षिणी गंगोत्री है। India also has research station there, there are named as Maitri and Dakshin Gangotri. तो दो इंडिया के भी यहाँ रिसर्च सेंटर है, एक है मैत्री और दूसरा है दक्षिण, दक्षिण गंगोत्री। दो रिसर्च सेंटर भारत के भी यहाँ पे काम करते हैं, जो रिसर्च करते हैं।
तो देखते हैं दोस्तों अगला क्या यहाँ पे जलमंडल दिया हुआ है और यहाँ पे एक फिगर दे रखा है आपको, इसमें ध्यान से देखना। तो जलमंडल है, इसमें महासागर लिखा हुआ है, महासागर 97.5% और जो अलवण जल है वो कितना है 2.5%। अब इससे एक बात क्लियर होती है, जो हमारा 100% वाटर है, 100% वाटर में से जो 97.5%, 97.5% क्या है, महासागरीय जल है, जो आ, हमारे यूज़ करने लायक नहीं है। जो ये क्या होता है, बहुत ज़्यादा सॉल्टी होता है, बहुत ज़्यादा क्या होता है, ये सॉल्टी होता है, तो इसको हम यूज़ नहीं कर सकते। तो हम कितना जल यूज़ करते हैं, 2.5% ऑफ वाटर हम लोग कंज्यूम करते हैं, यूज़ करते हैं। उसमें से भी बहुत सारा इसका पार्ट क्या है, आइस ग्लेशियर है, बहुत सारा पार्ट क्या है, ग्लेशियर है, बहुत सारा पार्ट क्या है, ज़मीन के अंदर भूमिगत जल है, और झील, झरने, तालाब, ये सब इसी में ही इंक्लूड होता है 2.5%। तो इसको देखते पहले जलमंडल, ये क्या बोलता है, पृथ्वी को नीला ग्रह कहा जाता है। पृथ्वी का इकहत्तर प्रतिशत, ये देखो पृथ्वी का 71% भाग जल तथा 29% स्थल है। जो हमारी अर्थ है उसका 71% पार्ट में कितना है, क्या है, वाटर है, और 29% पार्ट में क्या है, 29% पार्ट में क्या है, लैंड है, यानी कि स्थल है। जलमंडल में जल के सभी रूप उपस्थित हैं। इसमें महासागर एवं नदियां, झीलें, हिम नदियां, भूमिगत जल तथा वायुमंडल की जलवाष्प सभी शामिल हैं। जो हमारा वाटर है उसमें हमारा क्या है, वाटर में क्या हमारा महासागर भी है, नदियां भी हैं, झीलें भी हैं, हिम नदियां भी हैं, भूमिगत जल भी है और वायुमंडल की जलवाष्प, ये सब शामिल है। पृथ्वी पर पाए जाने वाले जल का सेवन नाइन्टी सेवन परसेंट से भी अधिक भाग महासागरों में पाए जाते हैं। जो टोटल हमारा वाटर है उसका ninety seven percent, ninety seven point five percent water के है महासागरीय जल है, एवं वह इतना अधिक खारा होता है कि मानव के उपयोग में नहीं लाया जा सकता। हम समुद्र के जल को या महासागर के जल को हम ह्यूमन यूज के लिए नहीं ला सकते क्योंकि वो बहुत ज़्यादा सॉल्टी होता है। शेष जल का बहुत बड़ा भाग बर्फ की परतों एवं हिम नदियों तथा भूमिगत जल के रूप में पाया जाता है। जल का बहुत कम भाग अलवण जल के रूप में पाया जाता है जो मनुष्य के इस्तेमाल में आता है। यही कारण है कि नीले ग्रह में रहने के बावजूद हम पानी की कमी महसूस करते हैं। देखो पानी तो यहाँ पे बहुत है ना, हंड्रेड परसेंट अगर मैं बात करूँ सेवेंटी वन परसेंट वाटर है यहाँ पे अर्थ में, तो उसमें से सेवेंटी परसेंट का नाइन्टी सेवन परसेंट, अगर टोटल सेवेंटी परसेंट है तो नाइन्टी सेवन परसेंट क्या है, ह्यूमन यूज़ के लिए उपयोगी नहीं होता है क्योंकि बहुत ज़्यादा सॉल्टी होता है। अब उसमें से टू पॉइंट फाइव परसेंट हम यूज़ करते हैं, टू पॉइंट फाइव परसेंट यूज़ करते हैं। इस टू पॉइंट फाइव में से भी बहुत सारे इसका जो पार्ट है किसमें, ग्लेशियर के रूप में, ग्लेशियर के रूप में है।
तो उसमें से वो चीज़ भी कम हो जाता है। तो इसलिए क्या होता है, हमें कहीं कहीं पानी की बहुत ज़्यादा कमी महसूस होती है। फिर जितनी हमारी पॉपुलेशन बढ़ रही है, जितना हम पानी का वेस्ट कर रहे हैं, पानी को बर्बाद कर रहे हैं, उससे क्या हो रहा है, ये जो अर्थ में जो वाटर की कमी है वो ज़्यादा ही बढ़ती जा रही है। तो इंग्लिश में इसको देखते हैं, हाइड्रोस्फीयर क्या बोलता है, the earth is called a blue planet. Earth को क्या बोलते हैं, देखो क्वेश्चन यहाँ से बनता है, अर्थ को क्या बोलते हैं, ब्लू प्लेनेट बोला जाता है। More than 71% of earth is covered with water and 29% with land. जो मोर देन 71% यानी कि 71% के इसमें वाटर है और 29% के इसमें लैंड है, भूमि है। Hydrosphere consist of water in all its forms as running water in oceans and rivers in lakes, ice is ice in glacier, underground water and the water vapour. तो देखो जो वाटर है वो किस किस फॉर्म में है यहाँ पे, वो ग्लेशियर के फॉर्म में है, लेक है और रनिंग वाटर है, रिवर है, तो इस फॉर्म में है। एंड द वाटर वेपर और वेपर के रूप में in the atmosphere, all comprise the hydrosphere. More than 97% of the earth water is found in ocean. जो 97% वाटर है वो किसमें पाया जाता है, ओशन में मिलता है, in the ocean, and is too salty for human use. और ये क्या होता है, बहुत ज़्यादा सॉल्टी होता है और ये ह्यूमन यूज में उपयोगी नहीं होता है। A large proportion of the rest of the water is in the form of ice sheets and glaciers और under the ground and a very small percent is available as fresh water for human use. अब इनमें से भी क्या है, 2.5% में से भी क्या है, बहुत सारा इसका पार्ट ग्लेशियर के रूप में, जो आइस शीट्स के रूप में है, और बहुत सारा पार्ट क्या है अंडरग्राउंड वाटर है, भूमिगत जल के रूप में, और बहुत थोड़ा परसेंट जो पानी है जो फ्रेश वाटर है वो ह्यूमन यूज के लिए यहाँ पे अवेलेबल है। तो ये, ये क्या बता रहा है आपका जलमंडल के बारे में, ये बता रहा है कि कितना जल हमारा यहाँ पे होता है। तो एक सिंपल सा फिगर है, तो सिंपल से एक यहाँ पे क्या है कि टोटल 71% वाटर है अर्थ में, जिसका 97.5%, 97.5% क्या है ये ह्यूमन यूज में उपयोगी नहीं है। अब हमारे पास कितना बचा, 2.5% वाटर बचता है। 2.5% में ये कुछ आइस शीट्स के रूप में है, ग्लेशियर के रूप में है, कुछ क्या है अंडरग्राउंड वाटर के रूप में। तो बहुत कम थोड़ा सा परसेंट जो वाटर है वो ह्यूमन यूज के लिए अवेलेबल है। तो हमें देखो पानी का जो कंजम्पशन है वो हमें जितनी हमें ज़रूरत है उस हिसाब से हमें यूज़ करना पड़ेगा, क्योंकि अर्थ में अगर पानी की कमी हो गई, वैसे हमारे पास फ्रेश वाटर बहुत कम है, तो महासागर का जल, समुद्र का जल हम यूज़ कर नहीं सकते, वो तो बहुत ज़्यादा है, इतना ज़्यादा है कि बहुत ज़्यादा है, तो हम यूज़ नहीं कर सकते क्योंकि बहुत ज़्यादा ही सॉल्टी है। तो अगर फ्रेश वाटर अगर कम हो गया तो हमारे जो स्रोत हैं वो कम हो गए, ख़त्म हो गए, तो सोचो पृथ्वी में जीवन कितना मुश्किल हो जाएगा बिना पानी के। कितना मुश्किल होगा कि हमें अपनी ज़रूरतों को उसमें कॉम्प्रोमाइज़ करना पड़ेगा पानी पीने के लिए भी। आज हम जिस वाटर को वेस्ट करते हैं उस पानी को हमें पीने के लिए भी सोचना पड़ेगा कि हम आज पिएंगे तो कल क्या होगा। बहुत से ऐसे शहर हैं जहाँ पे पानी का बहुत ज़्यादा शॉर्टेज है, वहाँ पे पानी एक एक दो दो दिन में भी आता है, तो हफ्तों तक आता भी नहीं है। तो यही रीज़न होता है कि क्या होता है, जब हम अगर हम पानी को आज बर्बाद करेंगे तो जब हमारी आने वाली जनरेशन होगी उसके लिए क्या होगा, बहुत ज़्यादा परेशानी होगी। अगली बात करते हैं महासागर की। पहले हिंदी में बताता हूँ, फिर उसके बाद इंग्लिश में इसको समझेंगे। देखो महासागर, महासागर जल के मुख्य भाग हैं, ये आपस में एक दूसरे से जुड़े हुए हैं। जितने भी महासागर हैं तो वो क्या हैं, सब आपस में एक दूसरे से जुड़े हुए हैं। जैसे अर्थ है, जैसे अपनी अर्थ है, इसमें अलग अलग जो कॉन्टिनेंट है जो पानी के कारण क्या हो गए, अलग अलग हो गए। और ये जो इसमें वाटर है ये कहीं ना कहीं आपस में क्या है, एक दूसरे से कनेक्टेड है, यानी कि जुड़ा हुआ है। महासागरीय जल हमेशा गतिशील रहता है, ये क्या करता है, हमेशा गतिशील रहता है। तरंगे, ज्वार भाटा तथा महासागरीय धाराएं महासागरीय जल की तीन प्रमुख गतियां हैं। यहाँ पे क्या आता है, तरंग आती है, ज्वार भाटा आते हैं। बड़े से छोटे आकार के आधार पर क्रमशः पांच महासागर प्रमुख हैं। अब देखो इनके साइज के आधार पर, देखो बड़े से छोटे, सबसे बड़ा क्या हमारे पास, प्रशांत महासागर। पांच हमारे महासागर हैं। महासागर कितने हैं, पांच महासागर हैं, जिनमें से सबसे बड़ा कौन है, प्रशांत महासागर। दूसरे नंबर पे आता है आपका अटलांटिक महासागर, तीसरे में आता है हिंद महासागर, चौथे में आता है दक्षिणी महासागर, पांचवें में आता है आर्कटिक महासागर। ठीक है, इतना याद रहेगा आपको। तो पांच हमारे महासागर हैं, जिनमें से सबसे बड़ा है प्रशांत महासागर, उसके बाद अटलांटिक महासागर, थर्ड नंबर पे हिंद महासागर, फोर्थ में दक्षिणी महासागर, फिफ्थ में आर्कटिक महासागर। अब बात करते हैं प्रशांत महासागर सबसे बड़ा महासागर है। यह पृथ्वी के एक तिहाई भाग पर फैला है। जो प्रशांत महासागर है वो पृथ्वी में सबसे बड़ा महासागर है जो पृथ्वी के एक तिहाई भाग में फैला हुआ है। पृथ्वी का सबसे गहरा भाग मेरियाना गर्त प्रशांत महासागर में ही स्थित है। जो मेरियाना गर्त, मेरियाना ट्रेंच हमने पढ़ा था, वो कहाँ पे है, ये प्रशांत महासागर में ही स्थित है, जिसकी गहराई कितनी थी, ग्यारह हजार बाईस मीटर गहरा था। और माउंट एवरेस्ट कितना था, आठ हजार आठ सौ अड़तालीस मीटर हाइट थी। और उससे भी गहरा ये मेरियाना ट्रेंच था, मेरियाना गर्त था, जो कितना है, ग्यारह हजार बाईस मीटर। तो प्रशांत महासागर लगभग वृत्ताकार है। जो प्रशांत महासागर क्या है, वृत्ताकार है। एशिया, ऑस्ट्रेलिया, उत्तर एवं दक्षिणी अमेरिका इसके चारों ओर स्थित हैं। प्रशांत महासागर के चारों ओर इन महाद्वीपों को, चलो ये ठीक है। अब आगे क्या बोलता है, अटलांटिक महासागर विश्व का दूसरा सबसे बड़ा महासागर है। अब बात कर रहे हैं किसकी, सेकंड नंबर पे कौन सा आता है, अटलांटिक महासागर। पहला तो प्रशांत महासागर है, दूसरा अटलांटिक महासागर। विश्व का सब दूसरे नंबर का सबसे बड़ा महासागर है। यह अंग्रेजी भाषा एस आकार का है। देखो अगर मैं इसका फिगर आपको दिखाऊं देखो ये तो हो गया आपका प्रशांत महासागर, जो अर्थ में सबसे बड़ा महासागर है प्रशांत महासागर, जो एक तिहाई भाग में अर्थ के फैला हुआ है। दूसरे क्या किसकी बात कर रहे हैं? अटलांटिक महासागर की बात कर रहे हैं। अटलांटिक महासागर ये किस आकार का है? ऐसा आकार का ये देखो आपको दिख रहा होगा, ऐसा आकार का महासागर है ये, ऐसा आकार का। ये बात करें अटलांटिक महासागर की। फिर इसके बाद हिंद महासागर आता है। हिंद महासागर ये दक्षिणी महासागर हो गया और ये आर्कटिक महासागर है। तो चलिए इनका वो देखते हैं अब, जो इसकी डेफिनेशन कह रहे हैं। अटलांटिक महासागर विश्व का दूसरा सबसे बड़ा महासागर है। यह अंग्रेजी भाषा एस आकार का है। इसके पश्चिमी किनारे पर उत्तर एवं दक्षिण अमेरिका है। अभी हमने देखा था इसके पश्चिमी किनारे पर क्या है? उत्तरी एवं दक्षिणी अमेरिका है तथा पूर्व किनारे पर यूरोप एवं अफ्रीका है। अटलांटिक महासागर की तटरेखा बहुत अधिक दंतुरित है। यह अनियमित एवं दंतुरित तटरेखा प्राकृतिक पोताशयों एवं पतनों के लिए आदर्श स्थित है। व्यापार की दृष्टि से यह सबसे व्यस्त महासागर है। अगर क्वेश्चन आता है व्यापार की दृष्टि से सबसे व्यस्त महासागर कौन सा है, वो कौन सा है? अटलांटिक महासागर। कौन सा है? अटलांटिक, अटलांटिक महासागर, महासागर। ये क्या है? व्यापार की दृष्टि से सबसे व्यस्त, सबसे ज्यादा व्यापार इसी के तट से होता है। अगली बात करते हैं तीसरे नंबर बात आपका हिंद महासागर। हिंद महासागर ही एक ऐसा महासागर है जिसका नाम किसी देश के नाम पर है, यानी भारत के नाम पर रखा गया है। जो हिंद महासागर है, क्वेश्चन बनता है हिंद महासागर का हिंद महासागर क्यों पड़ा? क्योंकि ये किसी देश के नाम पर रखा गया, यानी कि भारत के नाम पर रखा गया है। यह महासागर लगभग त्रिभुजाकार है। ये महासागर कैसा है? लगभग त्रिभुज के आकार का है। इसके उत्तर में एशिया, पश्चिम में अफ्रीका तथा पूर्व में ऑस्ट्रेलिया है। इसके देखो, इसके उत्तर में तो कौन है? एशिया है। इसके उत्तर में एशिया है और पश्चिम में अफ्रीका है और पूर्व में कौन सा है? ऑस्ट्रेलिया है। अब अगली बात करते हैं दक्षिणी महासागर। दक्षिणी महासागर, दक्षिणी महासागर अंटार्कटिका महाद्वीप को चारों ओर से घेरता है। यह अंटार्कटिका महाद्वीप के उत्तर की ओर 60 डिग्री दक्षिण अक्षांश पर फैला हुआ है। आर्कटिक महासागर उत्तर ध्रुव वृत्त में स्थित है तथा यह उत्तर ध्रुव के चारों ओर फैला है। ये तो दक्षिणी महासागर हो गया। दक्षिणी महासागर क्या बोलता है? दक्षिणी महासागर अंटार्कटिका महाद्वीप को चारों ओर से घेरता है। जो अंटार्कटिका महाद्वीप है उसको दक्षिणी सागर चारों ओर से घेरता है। अब बात करते हैं किसकी? आर्कटिक महासागर की। जो आर्कटिक महासागर है यह उत्तर ध्रुव वृत्त में स्थित है तथा यह उत्तर ध्रुव के चारों ओर फैला हुआ, जो उत्तरी ध्रुव है, जो नॉर्थ पोल है, यहाँ आर्कटिक महासागर पड़ता है जो इसके चारों ओर फैला हुआ है।
यह प्रशांत महासागर के छिछले जल वाले एक संकरे भाग से जुड़ा हुआ है, जिसे बेरिंग जलसंधि के नाम से जाना जाता है। यह क्या जुड़ा हुआ है? देखो बहुत इंपॉर्टेंट है, यह प्रशांत महासागर के छिछले जल वाले एक संकरे भाग से जुड़ा हुआ है। ये किससे जुड़ा हुआ है? देखो आर्कटिक महासागर जो है प्रशांत महासागर के छिछले भाग से जुड़ा हुआ है, जिसे क्या बोला जाता है? बेरिंग जल संधि के नाम से जाना जाता है। यह उत्तर अमेरिका के उत्तरी तटों तथा यूरेशिया से घिरा हुआ है, तथा यूरेशिया से घिरा हुआ है। ये क्या हुआ है? उत्तरी अमेरिका के उत्तरी तटों और यूरेशिया से घिरा हुआ है, यानी कि नॉर्थ की साइड में आपको मिलेगा। अब इंग्लिश में देखते हैं ocean. Ocean are the major part of hydrosphere, they are all interconnected. जो ओशंस होते हैं वो मेजर पार्ट होता है किसका? हाइड्रोस्फीयर का, जो सारे क्या आपस में इंटरकनेक्टेड है। The ocean water are always moving. जो ओशन वाटर है वो हमेशा क्या करता है? मूव करता रहता है। The three chief movement of ocean water are the waves, the tides and the ocean currents. इसके तीन मेजर पार्ट होते हैं, क्या क्या? वेव होता है, टाइड्स होता है और ओशन करंट है। The five major ocean are Pacific Ocean, Atlantic Ocean, Indian Ocean, Southern Ocean and Arctic Ocean. यहाँ पे क्या है? पाँच मेजर ओशंस है, पाँच मेन जो मुख्य ओशंस है। वहाँ पे क्या है? पैसिफिक ओशन है, पैसिफिक ओशन हो गया, अटलांटिक ओशन हो गया, इंडियन ओशन है और सदर्न ओशन है और आर्कटिक ओशन है। In order of their size. तो साइज में सबसे बड़ा पैसिफिक ओशन है, दूसरा कौन सा है? अटलांटिक ओशन है, थर्ड नंबर पे इंडियन ओशन है, फोर्थ नंबर पे सदर्न ओशन है और फिफ्थ नंबर पे आर्कटिक ओशन आता है। तो अगर सबसे पहले बात करें पैसिफिक ओशन की, the Pacific Ocean is the largest ocean, it is spread over one third of the earth. Mariana Trench, the deepest part of the earth, lies in the Pacific Ocean. ये क्या है? वन थर्ड पार्ट में फैला हुआ है अर्थ के, और जो मैरियाना, मैरियाना ट्रेंच है, सॉरी जो मैरियाना ट्रेंच है जो 11,022 मीटर्स है डेप्थ इसकी, वो भी कहाँ पे मिलता है? पैसिफिक ओशन में मिलता है। The Pacific Ocean is almost circular in shape. Asia, Australia, North and South America surround it. जो एशिया है, ऑस्ट्रेलिया है, नॉर्थ एंड साउथ अमेरिका है, वो क्या है इसके चारों तरफ, इनके चारों तरफ ये फैला हुआ है। अब बात करते हैं किसकी, सेकंड नंबर की, अटलांटिक ओशन की। The Atlantic Ocean is the second largest ocean in the world. जो अटलांटिक ओशन है वो क्या है? सेकंड लार्जेस्ट ओशन है in the world. It is S shaped. ये किस शेप में? ये एस शेप में बना हुआ है, एस शेप का, एस शेप में।
अब बात करते हैं थर्ड नंबर क्या, इंडियन ओशन। इंडियन ओशन क्या बोलता है? The Indian Ocean is the only ocean named after country. जो इंडियन ओशन है वो एक ऐसा ओशन है जो किसी कंट्री के नाम पे बना है, यानी कि इंडिया के नाम पे बना है, that is India. The shape of the ocean is almost triangular. जो इसका शेप है, जो इस ओशन का शेप है वो कैसा है, ऑलमोस्ट ट्रायंगुलर। यहाँ पे आपको एशिया मिलता है, यहाँ पे आपको अफ्रीका मिलता है और यहाँ पे आपको ऑस्ट्रेलिया, ईस्ट की साइड में ऑस्ट्रेलिया मिलता है। अगले बात करते हैं the southern ocean. Southern ocean क्या बोलता है? The southern ocean encircle the continent of Antarctica and extends northward of 60 degree south latitude. अब लास्ट बात करते हैं किसकी, the Atlantic Ocean. The Atlantic Ocean क्या बोलता है? The Atlantic Ocean is located within the Arctic Circle and surrounds the North Pole. जो ये आपका आर्कटिक ओशन है, आर्कटिक ओशन कहाँ पे मिलता है आपको? नॉर्थ पोल के आसपास ये सेपरेटेड मिलता है। तो ये हो गया आपके क्या, ये सारे के सारे आपके ओशंस हो गए। चलिए आगे बढ़ते हैं। देखो यहाँ पे आपको दो पिक्चर दिख रही है, एक मैंने हिंदी में ले रखी है और एक इंग्लिश में ली है। तो इन दोनों में क्या देखो, पहले क्या आता है क्षोभ मंडल। क्षोभ मंडल मतलब ट्रोपोस्फेयर। क्षोभ मंडल मतलब इंग्लिश में अगर बात करते हैं तो क्या बात है, ट्रोपोस्फेयर। दूसरा है समताप मंडल, अभी इसको समझेंगे ये होता क्या है। दूसरी क्या आता है समताप मंडल यानी कि स्ट्रेटोस्फेयर, ये है स्ट्रेटोस्फेयर। थर्ड नंबर पे आता है आपका मध्यमंडल। मध्यमंडल इसको इंग्लिश में क्या बोलते हैं, मेसोस्फीयर। फोर्थ हो गया आपका आयन मंडल, ये वाला जो आपका आयन मंडल है इसको क्या बोलते हैं, थर्मोस्फेयर। और सबसे लास्ट में बहिर्मंडल यानी कि एग्जोस्फेयर। तो ये फिगर आपने याद रखा। सबसे पहले क्षोभ मंडल यानी कि टेट्रोस्फियर, सेकंड नंबर पे समताप मंडल स्ट्रेटोस्फियर, थर्ड नंबर पे मध्यमंडल मेसोस्फीयर, फोर्थ नंबर पे आयन मंडल थर्मोस्फीयर और पांचवें नंबर पे बहिर्मंडल यानी कि एग्जोस्फीयर। चलिए अब इनके बारे में समझते हैं होते क्या हैं। अब बात करते हैं वायुमंडल की। देखो इसको ध्यान से सुनना। हमारी पृथ्वी चारों ओर से गैस की एक परत से घिरी हुई है। जो अर्थ है, अर्थ में क्या है, चारों तरफ क्या है, ये गैस की कुछ परतें बनी हुई है जिसे वायुमंडल कहते हैं। इसी को हम क्या बोलते हैं, वायुमंडल बोलते हैं। वायु की यह पतली परत इस ग्रह का महत्वपूर्ण अटूट भाग है। अगर इसमें वाग ये वायुमंडल नहीं होता तो इसमें क्या होता है, जीवन संभव नहीं होता। यह हमें ऐसी वायु प्रदान करती है जिसे हम लोग सांस लेते हैं। यह वायुमंडल हम लोगों को सूर्य की कुछ हानिकारक किरणों से बचाता है। वायुमंडल 1600 किलोमीटर की ऊंचाई तक फैला हुआ है। देखो जो वायुमंडल है, नीचे से अगर बात करें तो 1600 किलोमीटर तक, अर्थ से लेके 1600 किलोमीटर तक क्या है, तक फैला है। वायुमंडल को उसके घटकों, तापमान तथा अन्य के आधार पर पाँच परतों में बांटा गया है। इन परतों को पृथ्वी की सतह से शुरू करते हुए देखो, वायुमंडल को पाँच परतों में बांटा गया है। मतलब वायुमंडल क्या है? 1600 किलोमीटर तक। जो वायुमंडल है वो कहाँ तक है? 1600 किलोमीटर तक फैला हुआ है वायुमंडल। जो इसके घटकों के आधार पर, तापमान घटकों के आधार पर पाँच भागों में बांटा गया। पहले क्या था आपका? क्षोभ मंडल, जो अभी हमने बात की थी, ट्रोपोस्फेयर। दूसरा है समताप मंडल यानी कि स्ट्रेटोस्फीयर, मध्यमंडल मेसोस्फीयर, आयन मंडल और बहिर्मंडल कहा जाता है। आगे क्या बोलता है? वायुमंडल मुख्यतः ऑक्सीजन एवं नाइट्रोजन का बना है। जो वायुमंडल है मुख्यतः इसमें मेनली क्या गैसें पाई जाती हैं? ऑक्सीजन और नाइट्रोजन पाई जाती हैं, जो कि साफ तथा शुष्क हवा का 99% भाग है। आयतन के अनुसार नाइट्रोजन अड़हत्तर प्रतिशत, आयतन के अनुसार जो वायुमंडल में है नाइट्रोजन कितनी है? 78 परसेंट है और ऑक्सीजन आपके है 21 परसेंट तथा दूसरी गैसें जैसे कार्बन डाइऑक्साइड, ऑर्गन इत्यादि मात्र एक प्रतिशत है। अगर मैं यहाँ पे अर्थ बनाता हूँ, ये मेरा अर्थ है, अर्थ है, इसमें जो है यहाँ पे 71 परसेंट, ये 70 सॉरी 78 परसेंट पार्ट में क्या है? नाइट्रोजन है और 21 पार्ट में क्या है? ऑक्सीजन है और एक परसेंट पार्ट में क्या है? कार्बन डाइऑक्साइड, ऑर्गन यानी कि अन्य गैसें हैं। ऑक्सीजन सांस लेने के लिए आवश्यक है, जबकि नाइट्रोजन प्राणियों की वृद्धि के लिए आवश्यक है। देखो जैसे ऑक्सीजन क्या होती है, हमारे सांस लेने के लिए बहुत ज़्यादा नेसेसरी है, उसी तरह से क्या होता है, नाइट्रोजन जो होती है वो क्या होती है, यहाँ पे वृद्धि के लिए बहुत ज़्यादा आवश्यक होती है। कार्बन डाइऑक्साइड यद्यपि बहुत कम मात्रा में है, लेकिन यह पृथ्वी के द्वारा छोड़ी गई ऊष्मा को अवशोषित करती है, जिससे पृथ्वी गर्म रहती है और यह पौधों की वृद्धि के लिए भी आवश्यक है। और देखो जो कार्बन डाइऑक्साइड है उसका परसेंट बहुत कम है, लेकिन क्या होता है, हमने पहले पढ़ा था जो सूर्य होता है और जैसे अर्थ है, सूर्य है और जैसे अर्थ है। अब सूर्य से क्या है, यहाँ से किरणें आई और वायुमंडल पे क्या है, कुछ कुछ कार्बन डाइऑक्साइड फैली हुई है, तो यहाँ से जो सनलाइट आएगी वो रिफ्लेक्ट होगी और रिफ्लेक्ट होने के बाद ये पूरी वापस नहीं जाती, क्या करता है, कुछ कार्बन डाइऑक्साइड की जो गैसेज होती है वो उसको अर्थ में ही रोक लेती हैं। तो इससे क्या होता है, जो अर्थ का टेम्परेचर है वो मेंटेन रहता है, जो अर्थ का जो तापमान है वो मेंटेन रहता है। अगर यहाँ पे कार्बन डाइऑक्साइड नहीं होती, जितनी भी कम परसेंट है, उससे क्या होता है, पूरी सनलाइट आती, रिफ्लेक्ट होकर वापस चले जाती है और रात को यहाँ पे बहुत ज़्यादा ठंड होता है, जिससे क्या होता है, यहाँ पे मानव जीवन मुश्किल हो जाता। और यही कार्बन डाइऑक्साइड क्या करती है, ये पौधों की वृद्धि के लिए, जैसे हम लोग ऑक्सीजन को इनहेल करते हैं, ऑक्सीजन सांस लेते हैं तो ऑक्सीजन लेते हैं, तो पेड़ पौधे क्या करते हैं, कार्बन डाइऑक्साइड को इनहेल करते हैं और ऑक्सीजन रिलीज करते हैं। तो इससे क्या होता है, ऑक्सीजन हमें मिलती है और कार्बन डाइऑक्साइड जो हम छोड़ते हैं वो पौधों को प्राप्त हो जाती है।
इंग्लिश में अगर बात करते हैं तो एटमॉस्फेयर ये क्या बोलता है? The earth is surrounded by a layer of gas called the atmosphere. जो अर्थ होती है उसके चारों ओर क्या है? गैस है, जिसे क्या बोलते हैं? एटमॉस्फेयर बोला जाता है। This thin blanket of air is an integral and important aspect of the plant planet. It provide us with the air we breathe and protect us from the harmful effect of sun's rays. ये क्या करती है, ये गैसेस क्या करती हैं, हमें सूर्य से आने वाली हार्मफुल जो रेज होती है उनसे भी हमें प्रोटेक्ट करती हैं। The atmosphere extend up to the height of about 1600 kilometre. जो एटमॉस्फेयर है वो कहाँ तक है? 1600 किलोमीटर्स तक है। अगर मैं बात करूँ कहाँ से स्टार्ट है, ट्रोपोस्फियर से लेके आपका एक्सोस्फीयर तक। The atmosphere is divided into 5 layers based on the composition, temperature and other properties. These layers starting from the earth's surface are called the troposphere. पहला हो गया, दूसरा the stratosphere, third the mesosphere, fourth thermosphere and fifth exosphere. तो आगे बात करते हैं, the atmosphere is composed mainly of nitrogen and oxygen. जो आपका एटमॉस्फेयर जो हमारा है उसमें मेनली क्या है, नाइट्रोजन और ऑक्सीजन है, यानी कि 78% इसमें क्या है, नाइट्रोजन है और 21% इसमें क्या है, ऑक्सीजन है, 21% ऑक्सीजन है, बाकी 1% अदर जैसे कार्बन डाइऑक्साइड, ऑर्गन, ये सारी गैसेस यहाँ पे हैं। जो हमारी ऑक्सीजन होती है, oxygen is the breath of life while nitrogen helps in the growth of living organisms. जो ऑक्सीजन होती है वो हमारे सांस लेने के लिए आवश्यक होती है और जो नाइट्रोजन होती है वो ग्रोथ के लिए बहुत ज़्यादा आवश्यक होती है। Carbon dioxide percent in minute about is important as a absorb heat radiated by earth. जो कार्बन डाइऑक्साइड होती है, जो सी ओ टू होती है, वो क्या करती है, जो अर्थ में हीट आती है, सन की हीट आती है, उसको क्या करती है, थोड़ा सा रोक देती है यहाँ पे, ताकि अर्थ का जो टेम्परेचर है वो बना रहे। और ये किस चीज़ के लिए हेल्पफुल होते हैं, it is also essential for growth of plants. ये किसके लिए हेल्पफुल है, ये प्लांट के ग्रोथ के लिए बहुत ज़्यादा हेल्पफुल होती है। कौन सी, सी ओ टू गैस, सी ओ टू। तो हम लोग क्या करते हैं, हम लोग सी ओ टू को, अ, छोड़ते हैं और जो प्लांट होते हैं क्या करते हैं, उनको इनहेल करते हैं। तो ये सी ओ टू यहाँ पे जरूरी है। तो अर्थ की अगर बात करते हैं तो अर्थ में क्या होता है, अर्थ में आपका 78% तो क्या है, नाइट्रोजन है, और 21% क्या है यहाँ पे ऑक्सीजन है, और 1% क्या है carbon dioxide and other gases है। आगे बात करते हैं, ऊंचाई के साथ साथ वायुमंडल के घनत्व में विभिन्नता आती है। यह घनत्व समुद्री तल पर सबसे अधिक होता है तथा जैसे जैसे हम ऊपर की ओर जाते हैं यह तेजी के साथ घटता जाता है। अब जो सी लेवल है, समुद्र तल की बात हुई है, तो यहाँ क्या होगा, वायु का घनत्व ज़्यादा होगा, यानी कि हमें यहाँ अच्छी खासी वायु, हमें सांस लेने में कोई प्रॉब्लम नहीं होगी। जैसे जैसे हम हाइट में जाएंगे क्या होगा, यहाँ पे वायु का लेवल क्या होगा, घनत्व तेजी से घटता जाता है। आप जानते हैं कि पहाड़ों पर पर्वतारोही को हवा के घनत्व में कमी होने के कारण सांस लेने में कठिनाई होती है। जैसे जैसे हम हाइट में जाते क्या होता है, हमें ऑक्सीजन कम मिलने लग जाती है, है ना, ऑक्सीजन का लेवल कम हो जाता है। तो सी लेवल पे तो ठीक रहता है, जैसे हम हाइट में जाते हैं, जैसे पर्वतारोही होते हैं जो माउंट एवरेस्ट चढ़ते हैं, तो माउंट एवरेस्ट क्या करते हैं, वो अपने साथ ऑक्सीजन सिलेंडर वगैरह ले जाते हैं, क्योंकि जैसे जैसे वो हाइट में चढ़ते हैं क्या होता है, उनको सांस लेने में प्रॉब्लम होती है, ताकि हवा का घनत्व कम होता जाता है। ऊंचाई पर सांस लेने के लिए उन्हें अपने साथ ऑक्सीजन सिलेंडर लेकर जाना पड़ता है। जैसे हम ऊपर की ओर जाते हैं तापमान भी घटता जाता है। जैसे हम ऊपर की ओर जाते हैं, देखो ये सिक्स क्लास के NCERT है, सिक्स के लेवल की NCERT है, तो एक लेवल तक टेम्परेचर कम होता है, फिर उसके बाद और इंक्रीज हो जाता है। तो यहाँ पे सिर्फ इतना ध्यान देना कि ऊपर की ओर जाते हैं तो तापमान भी घटता जाता है। वायुमंडल पृथ्वी पर दबाव डालता है, यह एक स्थान से दूसरे स्थान पर अलग-अलग होता है। देखो वायुमंडल क्या होता है, जैसे उत्तराखंड की बात मैं करूं, मैं अगर उत्तराखंड को लेता हूं तो उत्तराखंड में क्या होगा, टेम्परेचर अलग होगा। सॉरी, उत्तराखंड, अगर मैं उत्तराखंड की बात करता हूं तो उत्तराखंड में क्या होगा, वायु दाब अलग होगा, और उत्तर प्रदेश की बात करता हूं तो वहां पे अलग होगा। तो ये यही बोलता है कि यह एक स्थान से दूसरे स्थान पर अलग-अलग होता है वायु का दबाव। कुछ क्षेत्रों में हमें अधिक दाब महसूस होता है जबकि कुछ क्षेत्रों में कम होता है। कहीं कहीं पे हमें लगता है कि सांस लेने में थोड़ी सी प्रॉब्लम होती है, और कहीं कहीं पे वायु हमें अच्छी मिलती है तो हमें कोई प्रॉब्लम नहीं होती है, क्योंकि वायु का जो घनत्व है वो हर जगह पे अलग-अलग होता है। हर जगह पे क्या आता है, अलग-अलग आता है। वायु उच्च दाब से निम्न दाब की ओर बहती है। हमेशा वायु क्या करती है, उच्च दाब से जहां वायु ज्यादा होगी वहां से निम्न वायु दाब की ओर बहती है। गतिशील वायु को पवन कहते हैं, गतिशील वायु को पवन कहा जाता है। जो हवा चलते रहती है उसको क्या बोला जाता है, पवन कहा जाता है। देखो यहाँ पे आपको थोड़ा सा मैं एक्सप्लेन करता हूँ ये बुक में क्या कहना चाह रहा है। तो ये बोलता है कि वायुमंडल पृथ्वी पर दबाव डालता है, यह एक स्थान से दूसरे स्थान पर अलग-अलग होती है। जैसे मैं उत्तराखंड की बात करता हूँ, उत्तराखंड है और उत्तर प्रदेश है, तो वायु का घनत्व अगर यहाँ ज़्यादा है तो यहाँ कम भी हो सकता है, क्योंकि एक जैसा नहीं रहता, कहीं पे ज़्यादा कहीं पे कम ये होते रहता है। और और जो वायु होती है वो उच्च वायुदाब से निम्न वायुदाब की ओर बहती है। जहाँ वायु का दाब ज़्यादा होगा वहाँ से वो कम की ओर बहती है। इंग्लिश में से देखते हैं, is maximum at the sea level. ये जो क्या होता है, जो वायु का घनत्व होता है वो क्या होता है, maximum in the sea level and decreases rapidly as we go up. जब हम जैसे हम ऊपर को जाते हैं हमें क्या होता है, वायु जैसे हमें एयर थोड़ा सा कम महसूस होती है। You know the climbers experience problems in breathing due to this decrease in the density of air. जैसे जैसे हम ऊपर को जाते हैं एयर की डेंसिटी क्या होती है, कम होती जाती है। और जो क्लाइंबर होते हैं, जो माउंट क्लाइंबर्स होते हैं, उनको क्या होता है, आ, आ, इसमें क्या होता है, ब्रीदिंग प्रॉब्लम होती है, क्योंकि डेंसिटी कम हो जाती है एयर की और उसकी वजह से क्या होता है, उनको ब्रीदिंग प्रॉब्लम होती है, density of the air. They have carry with them oxygen cylinders to be able to breathe at high altitude. The temperature also decrease as we go upward the atmosphere. से क्या बोलता है, हम ऊपर की ओर जाते हैं तो क्या होता है, टेम्परेचर भी यहाँ पे कम होते जाता है, टेम्परेचर भी क्या होगा यहाँ पे कम होते जाएगा। अगली बात करते हैं हम जीवमंडल की। जीवमंडल, जीवमंडल स्थल, जल तथा हवा के बीच का एक सीमित भाग है, जो लिथोस्फीयर, एटमॉस्फेयर और हाइड्रोस्फीयर, लिथोस्फीयर, एटमॉस्फेयर और हाइड्रोस्फीयर जब तीनों अवेलेबल होते हैं वो क्या बनाते हैं, बायोस्फीयर यानी कि जीवमंडल। जीवमंडल के लिए क्या चाहिए, देखो स्थल, जल तथा हवा के बीच का एक सीमित भाग है। The biosphere is the narrow zone of the contact between the land, water and air. यहाँ जीवन मौजूद है। It is in this zone that life that is unique to this plan-, planet. यहाँ जीवों की बहुत सी प्रजातियाँ हैं जो कि सूक्ष्म जीवों तथा बैक्टीरिया से लेकर बड़े स्तनधारी आकार के पाई जाती हैं। Planet exist there are several species of organisms that vary in size from microbes and bacteria to huge mammals. मनुष्य सहित सभी प्राणी जीवित रहने के लिए एक दूसरे से तथा वायुमंडल से जुड़े हैं। ये क्या बोलता है कि मनुष्य तथा सभी प्राणी जीवित रहने के लिए एक दूसरे से तथा वायुमंडल से जुड़े हुए हैं। तो इसमें देखते हैं, all the living organisms including human are linked to each other and to the biosphere for survival. जीवमंडल के प्राणियों को मुख्यतः दो भागों जंतु जगत एवं पादप जगत में विभाजित किया जाता है। The organism in the biosphere may broadly be divided into into the plant kingdom and the animal kingdom. जो यहाँ पे मैं बात अगर करता हूँ बायोस्फीयर की, तो बायोस्फीयर को दो पार्टों में डिवाइड किया गया है। जीवमंडल को प्राणियों के मुख्यतः दो भागों में बांटा गया है। एक तो आपको दिया गया प्लांट और एक दिया आपको ह्यूमन यानी कि एनिमल। प्लांट और एनिमल यानी कि जंतु जगत और पादप जगत में यहाँ पे डिवाइड किया गया। पृथ्वी के तीनों परिमंडल आपस में पारस्परिक क्रिया करते हैं तथा एक दूसरे के किसी न किसी रूप से प्रभावित करते हैं। उदाहरण के लिए लकड़ी तथा खेती के लिए वनों को काटा जाता है तो इसको डलुआ भाग पर मिट्टी का कटाव तेजी से होने लगता है। इसी प्रकार प्राकृतिक आपदाएं जैसे भूकंप एवं पृथ्वी की सतह में परिवर्तन होता है। हाल ही में सुनामी के कारण अंडमान एवं निकोबार द्वीप समूह का कुछ भाग पानी में डूब गया था। झीलों तथा नदियों में दूषित पदार्थों के प्रवाहित होने से इनका मानव, इनका जल मानव के इस्तेमाल के लायक नहीं रहता, नहीं रह जाता है। यह जल दूसरे जीवों को भी नुकसान पहुंचाता है। तो क्या होता है कि ये सब आपस में एक दूसरे से जुड़े हुए हैं। यहाँ से हम ध्यान देंगे, एक दूसरे से जुड़े हुए हैं, परस्पर क्रिया करते हैं, कि एक दूसरे किसी न किसी प्रकार प्रभावित करते हैं। जैसे अगर हम लकड़ी काटते हैं, अगर हम पेड़ काटते हैं, पेड़ काटते हैं तो पेड़ वहाँ से काटेंगे तो वनों को काटा जाता है, तो इससे डलवा भाग पर मिट्टी का कटाव हो जाता है। जैसे हमने पेड़ काट दिया तो यहाँ पे अगर बारिश होगी तो क्या होगा, मिट्टी का कटाव शुरू हो जाएगा। मिट्टी का कटाव शुरू होगा तो उससे क्या होगा, यहाँ पे प्राकृतिक आपदाएं आएंगी। प्राकृतिक आपदाएं आएंगी, ज़्यादा बारिश होगी तो भूकंप आएगा, भूकंप से क्या होगा, बहुत सारी प्राकृतिक आपदाएं आएंगी। जैसे हाल ही में जो सुनामी हुई थी अंडमान निकोबार द्वीप समूह में कहता है ये, वहाँ पे क्या होगा, पानी से बहुत सारे भाग यहाँ पे डूब गए थे। आगे बोलता है झीलों तथा नदियों में प्रदूषित पदार्थों के प्रवाहित होने से इसका जल मानव इस्तेमाल लायक नहीं रह जाता है। जब ये चीज़ें क्या होंगी, ये सारी चीज़ें जो, आ, आ, मिट्टी वगैरह अगर पानी में आ जाएगी, बहुत सारी आपदाएं आएंगी, तो इससे क्या होगा, जो झीलों का है, नदियों का जो पानी है वो पीने के योग्य नहीं रह जाएगा। The three domains of the earth interact with each other and affect each other in some way or the other. For example, cutting of forest of fulfilling our needs of wood or cleaning land for agriculture may lead to fast removal of soil from slopes. तो इससे क्या होता है कि क्या कहते हैं, अगर हम पेड़ों को काटेंगे तो मिट्टी का कटान होगा, कटान होगा, उससे क्या होगा, बहुत ज़्यादा क्या हो जाएगा, वो बारिश से इसमें प्राकृतिक आपदाएं नेचुरली क्या होगा यहाँ पे क्लाइमेट चेंज होंगे और जिससे क्या होगा, नदियों नालों के पानी गंदा हो जाएगा, वो पानी इंसान के पीने के लायक भी नहीं रहेगा। तो जो बेसिकली यहाँ पे बात कर रहा है जीवमंडल की बात कर रहा है, जीवमंडल किस किस से बना होता है आपका, स्थल, जल और हवा से। स्थल देखो भूमि भी चाहिए, हवा भी चाहिए और पानी भी चाहिए, उससे हमारा क्या बनेगा, एटमो लिथोस्फीयर, एटमॉस्फेयर, हाइड्रोस्फीयर, यानी कि भूमि भी चाहिए, पानी भी चाहिए और जल भी चाहिए, पानी भी चाहिए और वायु भी चाहिए। तो इन सबसे क्या होगा, जीवमंडल बनेगा, यानी कि वहाँ पे जीव, ह्यूमन, मानव वहाँ पे जीवन अपना व्यतीत कर पाएंगे। तो ये था NCERT chapter number 5 class 6 का। अब मिलेंगे अगली वीडियो में। होप यू गाइज अंडरस्टैंड, आप लोगों को समझ में आया होगा। अगर ये आपको वीडियो अच्छी लगे तो इसको लाइक शेयर सब्सक्राइब करना। तो मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए thank you so much, have a nice day, take care.